सो इस वीडियो में सीखेंगे अगर आपके पास कोटक का बैंक अकाउंट है, आप कोटक बैंक अकाउंट का वर्चुअल डेबिट कार्ड को खुद से जनरेट करना चाहते हो तो फ्रेंड्स आपने बिल्कुल एग्जैक्ट वीडियो पे क्लिक किया है। इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करना विदाउट स्किप किए हुए। चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हुए चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो because आगे भी इस तरीके के बैंकिंग टिप्स देखने के लिए। So let's get start video without any delay. सबसे पहले आप कोटक का एप्लीकेशन को इस तरीके से इंस्टॉल कर लेना लेटेस्ट वाला, और उसके बाद आप नीचे में यहाँ पे बहुत सारे बटन में ऑप्शन शो होंगे, बट यहाँ पे आपको कोई भी ऑप्शन पे क्लिक नहीं करनी है। यहाँ मिलेगा सिंपल सा कोटक 811 का एक ऑप्शन, जस्ट इस पर टैप करेंगे एंड यहाँ पे थोड़ा सा लोडिंग का एरर देखने को मिल सकती है, बट कुछ भी नहीं, आप वेट कीजिएगा। एंड इसके बाद यहाँ पे एक नया पेज आपके स्क्रीन पर शो कर दी जाएगी थोड़ी देर वेट करने के बाद। अब यहाँ पे आपका डेबिट कार्ड का एक सेक्शन मिलेगा, यहाँ पे आपको डेबिट कार्ड वाले सेक्शन पे क्लिक करनी है। इस पर जैसे फ्रेंड्स आप क्लिक करेंगे फिर से लोडिंग का एक इंटरफेस होगा, लेकिन यहाँ पे कोई भी आपको कार्ड नहीं मिलेगा। जैसा कि यहाँ पे दिखा रहा है get your free virtual debit card now, apply now पे सिंपल सा क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पे दिखा रहा है your virtual card will be ready in a few days, मतलब कुछ दिनों के अंदर आपका डेबिट कार्ड यहाँ पे शो होगा। हालांकि कुछ दिन तो नहीं लगते, कुछ मिनट या कुछ घंटे आप बोल सकते हो, उसके अंदर यहाँ आपका डेबिट कार्ड जो है ना वर्चुअल शो हो जाती है। एक बार यहाँ से मैं बैक करके फिर से अगेन आके देखता हूँ क्या यहाँ पे मेरा वर्चुअल डेबिट कार्ड generate हुआ या नहीं। मैं यहाँ से एक बार बैक कर लेता हूँ, ठीक है। अब भी इस तरीके से बैक करके ट्राई करना, हो सकता है कि तुरंत शो हो जाए, लेकिन कभी कभी टाइम ज़्यादा लग सकता है। लेकिन हाँ, यहाँ पे देखिए दिखा रहा है फ्यू डेज, यानी कुछ दिनों के अंदर आपका वर्चुअल डेबिट कार्ड यहाँ पे रेडी हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा ये वर्चुअल डेबिट कार्ड ये फिजिकल डेबिट कार्ड नहीं है और ना ही ये डेबिट कार्ड आपको घर पर मतलब पहुँचाया जाएगा। अगर आपको फिजिकल डेबिट कार्ड चाहिए तो उसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना दिया हूँ, आप उस वीडियो को भी देख सकते हो। इस वीडियो के यहीं पर एंड कर रहे हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। Thanks for watching.